हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम जानेंगे कक्षा पाँच के लिए विषय गणित का पेपर। अब की बार आपके बोर्ड के पेपर होने वाले हैं कक्षा पाँच के लिए। तो आपके लेटेस्ट जो सर्कुलर है उसी के हिसाब से हमने कुछ सामग्री उपलब्ध कराई है आपके गणित के पेपर के लिए। इसके साथ ही अब अन्य पेपरों के लिए भी सामग्री उपलब्ध कराएँगे ताकि अच्छे से अच्छे समझ पाएँ कि आपके पेपर कैसे आएँगे और आपको किस प्रकार से सॉल्व करना है। आपने अन्य बहुत सारे पेपर देखे होंगे जिसमें आपको काफ़ी भ्रमित किया जा रहा है, तो आपको उनमें भ्रमित नहीं होना है कि आपको इतना हार्ड पेपर मिलेगा या नहीं मिलेगा। आपको पेपर वैसे ही मिलेंगे जैसे कि आपने पहले आपको प्रथम मूल्यांकन और द्वितीय मूल्यांकन या मिड टर्म में आपको देखने को मिले थे। इसी के अनुसार हम आपकी प्रैक्टिस के लिए सभी पेपरों का संकलन लेके आए हैं, जिसमें हम प्रथम मूल्यांकन, द्वितीय मूल्यांकन और पहले अभी जितनी भी क्यूज़ आई हैं द्वितीय मूल्यांकन के बाद वह भी हम सॉल्व करने वाले हैं, क्योंकि इन्हीं में से अब आपका पेपर बनने वाला है। जो अब लेटेस्ट सर्कुलर हम देख पा रहे हैं उसके अनुसार, तो आपको अन्य कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इन्हीं में से आपका पेपर बनेगा। तो देखिए, पहला प्रश्न, दिए गए चित्र में प्रश्नवाचक चिन्ह का मान क्या होगा? नौ प्लस जीरो नौ होता है, ब उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, दिए गए पैटर्न को ध्यान से देखिए और पूरा करें। देखिए, दो गोले, फिर वर्ग हैं, फिर त्रिभुज, फिर क्या आ जाएगा यहाँ पे एक गोला आ जाएगा, दो गोले हैं, चौथा उत्तर हो जाएगा। दिए गए पैटर्न को पूरा करना है। देखिए, दिए गए पैटर्न को आप पूरा करना है तो क्या आएगा? पहले सीधा था, फिर तिरछा, फिर सीधा, उल्टा सीधा, पहले उल्टा हो गया, फिर इस साइड में सीधा हो गया, फिर ये वाली चीज़ यहाँ पे आ गई। अब दोबारा यही वाली चीज़ आएगी, तो ये कौन सा है? दूसरा है, तो ब हो जाएगा। अगला है, मनीषा के पास बयालीस खिलौने थे, तेरह हीना को दे दिए, तब कितने खिलौने रह गए मनीषा के पास? बयालीस में से तेरह को घटा देंगे तो कितना बचेगा? उनतीस खिलौने बचेंगे, ब उत्तर आएगा। अगला है, रीना स्टेशनरी की दुकान पर पाँच किताबें और अपने भाई की आठ किताबें खरीदती है। कुल कितनी किताबें खरीदती है? दोनों को जोड़ दें, आठ और पाँच तेरह, उत्तर आएगा। रानी के बगीचे में साठ आम और बाईस टमाटर हैं, जिसमें से पाँच आम और दो टमाटर खराब निकले। तो अब कुल कितने अच्छे टमाटर और आम बचे हैं? साठ और बाईस कितने होते हैं? साठ और बाईस होते हैं बयासी, उसमें से सात चीज़ें खराब हैं, तो कितनी बची बच्चों? पचहत्तर चीज़ें बची, अ उत्तर हो जाएगा। एक पेड़ पर पच्चीस पक्षी बैठे हैं, आठ उड़ गए, पच्चीस में से आठ गए, कितने बचे? सत्रह, सत्रह उत्तर। दीवार की लंबाई बतानी है हमें। देखिए, ये एक मीटर है, ये दो, तीन तो तीन मीटर लंबाई हो जाएगी सौ उत्तर। वैन की लंबाई देखिए, ये एक, दो, तीन, चार, पाँच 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 हो जाएगी। ट्रेन की लंबाई बतानी है, उपयुक्त इकाई क्या होगी? ट्रेन की लंबाई नापने की उपयुक्त इकाई होगी मीटर। कुतुब मीनार की ऊंचाई मापने की लंबाई कितनी होगी? मीटर होगी। सारा शनिवार को सात गुड़िया और रविवार को बाईस गुड़िया खरीदती है। दो दिन में वह कितनी गुड़िया खरीदती है? दोनों को जोड़ देंगे, कितना आएगा उत्तर? उनतीस आएगा। अब एक रेस्टोरेंट में दोपहर के भोजन के दौरान तिरपन बर्गर और रात्रि के दौरान छियालीस बर्गर, कुल कितने बर्गर दोनों को जोड़ देंगे, कितना उत्तर आएगा? निन्यानवे। छियासी और तेरह का योग कितना हो जाएगा? करके देखिए, छियासी और एक सौ तेरह, एक नौ नौ, द उत्तर हो जाएगा। फिर प्लस का है, देखिए आप इसी प्रकार से आप देखेंगे कि सभी प्रश्न कैसे हैं, या फिर तो योग के हैं, योग या फिर घटाने के हैं जिसमें आपको घटाना है। तो देखिए हमने योग के काफ़ी सारे प्रश्न किए हैं और बाकी के आप कर सकते हैं। अब देखते हैं हम अगला प्रश्न पत्र जो आपका मिड टर्म प्रश्न पत्र था। इसमें से देखिए पहले हमने क्या किया, प्रथम प्रश्न पत्र में प्लस और माइनस करना सीखा, उसी के प्रश्न आए थे। इसी प्रकार से आपको एग्जाम मिलेंगे। और अगला देखिए सोलह सौ पैंतालीस, चौदह सौ इक्यावन, नौ सौ अड़सठ और दो हज़ार एक सौ ग्यारह सबसे छोटी संख्या क्या हो गई? हमें संख्या को पहचानना सीखना है, नौ सौ अड़सठ उत्तर हो जाएगा। मैं आपको इस पेपरों के माध्यम से यही बताना चाह रहा हूँ कि आपको किस तरह के आपको प्रश्न पत्र मिलेंगे, आपके जो प्रश्न पत्र आएगा उसमें किस तरह के प्रश्न मिलेंगे। देखिए हमने पहले प्लस माइनस सीखा, अब हमें संख्याओं को पहचानना है कि छोटी कौन सी है, बड़ी कौन सी है। और इसी प्रकार से गुना करना, जैसे पाँच मीटर के एक सौ पच्चीस रुपये लगते हैं तो सात मीटर के कितने लगेंगे। तो अब एक मीटर का मूल्य निकाल लेंगे, एक मीटर का क्या हो गया, पाँच से गुना भाग कर दीजिए पच्चीस, सात गुना पच्चीस कितना होता है बच्चों, एक सौ पचहत्तर, ये उत्तर हो जाएगा। देखिए एक पैकेट में दो सौ पच्चीस टॉफ़ी हैं तो चालीस पैकेट में कितनी होंगी, गुना करना सीखना है हमें। पहले प्लस माइनस कर लिया, छोटी बड़ी संख्या पहचान ली, अब गुना करना और भाग करना सीखना है। एक पैकेट में कितनी है, दो सौ पच्चीस है, चालीस में कितनी होगी, चालीस से गुना कर दीजिए, चालीस से गुना करेंगे आप, कितना उत्तर आ जाएगा, नौ हज़ार। अगला देखिए, उन्नीस का, उन्नीस में नौ का एकाधिक पूर्वेन क्या होगा? नौ का एकाधिक पूर्वेन बीस हो जाएगा। उन्नीस में नौ का एक यूनियन क्या हो जाएगा? उन्नीस हो जाएगा। अब चौदह का दस का हमें विचलन, आधार विचलन बताना है। दस के आधार पर विचलन, चौदह का क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा। दस के आधार पर देख रहे हैं हम, दस के आधार पर सॉरी दस हो जाएगा। कौन सी संख्या तीन व चार दोनों की गुणज है? तीन व चार दोनों का गुणज मतलब ऐसी संख्या पहचाननी है जिसमें तीन और चार दोनों का भाग जाता हो। कौन सी है? बारह, जिसमें तीन का भी भाग जाता है, चार का भी। पाँच व आठ का सबसे छोटा गुणज क्या हो जाएगा? जिसमें दोनों का भाग जाता है और सबसे छोटा भी है, क्या हो जाएगा? चालीस। अब देखिए रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। पाँच रुपये प्रति नग की दर से साठ रुपये लगेंगे। कितने नग खरीदेंगे कि साठ रुपये लगेंगे? कितने नग खरीदेंगे हम बताइए, ऊपर से आपको बताना है दर्जन। इसी प्रकार से अन्य है, आप देख सकते हैं। भाग करना सीखना है हमें, संख्या को पहचानना सीखना है, कौन सी बड़ी है कौन सी छोटी है। नीचे के दोनों अंक समान है, कौन सी बड़ी हो जाएगी? ऊपर की जो बड़ी है संख्या, तो जो संख्या बड़ी होती है उस तरफ ये निशान खुल जाता है। हमने कई सारी क्यूज़ों में भी देखा है, तो ये बड़ी हो जाएगी। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। अब देखिए असत्य सत्य मिलेगा, जिसमें हमें बताना है कि सत्य है असत्य है। देखिए ये बड़ा है इससे, ये बड़ा है इससे, ये बड़ा है इससे, तो बिल्कुल सत्य है। नौ हज़ार एक सौ नवासी, नौ हज़ार एक सौ नवासी मतलब कि आठ नौ होता है, ये बड़ा होता है तो ये गलत हो गया। चार अंक की सबसे बड़ी संख्या नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे है, बिल्कुल सत्य है। सभी छः के गुणज तीन के गुणज भी होते हैं, बिल्कुल सत्य है। बारह चॉकलेट को सात बच्चों के बराबर बांट सकते हैं क्या? नहीं, गलत हो जाएगा। अब हमें मिलान करना सीखना है। देखिए आप प्लस करके मिलान करेंगे, इसको प्लस करेंगे आप तो इससे मिलेगा सैंतालीस हज़ार चार सौ एक कितना होता है? ये रहा चार का स्थानीय मान, चार के बाद जितनी संख्याएं उतनी जीरो लगा दीजिए, पहला हो जाएगा। बावन माइनस तीस बाईस हो जाएगा और दस हज़ार माइनस एक दस हज़ार माइनस एक कितना हो जाएगा? नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। ये गलत है, ये रहा नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, इसको मिलाएंगे सोलह गुना नौ एक सौ चौवालीस। अब देखिए आपकी क्विज़ कौन कौन सी आई हैं फरवरी की, वह देख लेते हैं। श्रुति दिखाए गए सामान को खरीदने के लिए बाजार गई, कितने रुपए खर्च करेगी? सभी को जोड़ देंगे, कितना उत्तर आ जाएगा? चौबीस। अगला देखिए, सुधीर ने दिए गई वस्तुएं खरीदी तो कितने रुपए खर्च किए होंगे? सभी को प्लस कर देंगे, पचास रुपये उत्तर आ जाएगा। इसी प्रकार से अगला देखिए, दस के और पाँच के नोट हमें सिक्के बताने हैं, कितने लगेंगे इनको खरीदने में। दस के कितने लगेंगे? तीन, पाँच का एक, तो दस के तीन और पाँच के एक सिक्का कहाँ पर है? चौथा उत्तर हो जाएगा। सुषमा ने अपनी बेटी के लिए निम्नलिखित खरीदने खिलौने खरीदे हैं। दस और दो के सिक्कों की आवश्यकता कितनी होगी? कुल टोटल कितना है ये? अड़तालीस। तो दस के चार नोट और चार दो के चार नोट, चार सिक्के हो जाएंगे, दूसरा उत्तर हो जाएगा। इसी प्रकार से देखिए, हमें दिए गए कथन को बताना है किस प्रकार लिख सकते हैं। देखिए पाँच छः बार है तो मतलब छः बार पाँच, नौ बार चार, तो क्या हो गया? नौ बार क्या है? चार नौ बार हैं तो नौ गुना चार हो जाएगा उत्तर। बारह बार तीन, बारह गुना तीन, देखिए चार बार चार, चार गुना चार। अगला देखिए, हमने न्यून कोण बताना है। न्यून कोण क्या होता है? जो नब्बे से कम का होता है। नब्बे से कम के दो हैं, ए और बी, तो ए और बी डी उत्तर हो जाएगा। दी गई आकृति में कितने कोण समकोण है? समकोण क्या होते हैं? जो नब्बे डिग्री के होते हैं। तो नब्बे डिग्री एक दी गई आकृति में कितने कोण एक समकोण से छोटा है, मतलब कि न्यून कोण बताने हैं कितने हैं। देखिए एक न्यून कोण हो गया, दो हो गए, तीन हो गए, तो उत्तर तीन हो जाएगा। दिए गए कोण के लिए निम्न में से कौन सा विकल्प आएगा? ये क्या है? समकोण से क्या है? बड़ा, नब्बे से डिग्री से बड़ा है। ये क्या है? समकोण है, नब्बे डिग्री है। आकृति क्या है ये? ये आकृति है हमारी वृत्त, ये आकृति है आयत। हमें बताना है दी गई आकृति में कुल त्रिभुज और वृत्त की संख्या। त्रिभुज देखिए एक, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, वृत्त एक और दो।
पाँच आना चाहिए था, ये है नहीं, फिर चार लिख देंगे हम। अगला देखिए, दी गई आकृति में कौन सी आकृति एक वृत्त है? वृत्त कौन सी है? तीसरी है, गोला वृत्त होता है। इसी प्रकार से अन्य आप देखेंगे सभी में प्लस और माइनस के प्रश्न हैं। इसी प्रकार से आपको प्रश्न पत्र मिलेगा बच्चों, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको अन्य विषयों के भी हमारे चैनल पर इसी प्रकार से आपको समझाऊंगा कि आपको किस प्रकार के प्रश्न पत्र मिलेंगे, और हम पहले के प्रश्न पत्र भी सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि बहुत सारे चांसेस हैं कि यही प्रश्न दोबारा आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, बोर्ड के एग्जाम में। तो इसी प्रकार से जुड़े रहिए चैनल से, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।